नमस्कार दोस्तों, बीसी यानी Bollywood chaloge में स्वागत है आपका। आज हम बात करने जा रहे हैं अमरीश पुरी को जिस चेहरे और आवाज़ की वजह से ठुकराया गया था, बाद में उसी ने सिनेमा में रचा इतिहास। जी हाँ दोस्तों, हिंदी सिनेमा में बहुत ही कम अभिनेता ऐसे हुए हैं पर्दों पर जिस जिनकी अदाकारी का असर वास्तविक ज़िंदगी में दिखता हो। अमरीश पुरी ऐसे ही कलाकार हैं जिन्होंने अपने सशक्त अभिनय से किरदारों को ऐसे जीवित किया, फिर चाहे मिस्टर इंडिया का खूंखार विलेन मोगैम्बो हो या दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे। सख्त मिजाज लगभग चार सौ पचास फिल्मों में काम करने वाले अमरीश पुरी 12 जनवरी सन 2005 को ही इस दुनिया को अलविदा कह गए। पचास के दशक में अमरीश पुरी ने फिल्में में काम ढूंढना शुरू किया था, मगर ऑडिशन के समय उन्हें रिजेक्ट कर दिया जाता था। अमरीश पुरी के संघर्षों के बारे में बताते हुए कहा था, शुरुआत में जहां भी ऑडिशन देते लोग यही कहते कि अजीब सी शक्ल और आवाज़ सख्त है। दरअसल वो दौर कोमल चेहरे और मखमली आवाज़ वाले हीरो का था, जिसे खांचे में अमरीश पुरी नहीं बैठ रहे थे। के लगाव के चलते फिल्मों से रिजेक्शन के बाद अमरीश पुरी थिएटर की ओर मुड़ गए। 1978 से उन्नीस तक अमरीश पुरी थिएटर करते रहे। हालांकि इस बीच को वो फिल्मों में छोटी छोटी भूमिकाएं निभाते रहे। 1970 में आई देव आनंद का फिल्म प्रेम पुजारी में उन्होंने एक छोटी सी भूमिका निभाकर फिल्मों में डेब्यू किया था। उस वक्त अमरीश पुरी की उम्र अड़तीस साल की थी। फिल्मों में अमरीश पुरी का संघर्ष 1980 में आई हम पाँच से खत्म हुआ। इस फिल्म में अमरीश पुरी के इंडस्ट्रीज में मशहूर हो गए थे। इसके बाद फिल्मों में उनको विलन बनने का सिलसिला चल पड़ा। उन्नीस सौ सत्तासी में रिलीज हुई फिल्म मिस्टर इंडिया में एक विलेन का किरदार निभाया गया। इसमें उनका नाम मोगैम्बो था। अमरीश पुरी का ये किरदार आज भी लोगों के जहन में ताज़ा है। इस फिल्म में उनका एक डायलॉग था, मोगैम्बो खुश हुआ। डायलॉग इतना फेमस है कि लोग आज भी इसे दोहराते हैं। नमस्कार दोस्तों, आपको कैसी लगी video comment करके ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।